इस धमाके को देख और सुनकर आप दहल गए होंगे, क्योंकि यह पंद्रह किलो का केन बम था, जिसे आज नक्सलियों ने बोकारो जिला के बेरमो के गांधीनगर थाना क्षेत्र के खासमहल परियोजना कार्यालय के समीप कुरपनिया बोकारो थर्मल मुख्य सड़क पर पुलिया के नीचे लगा रखा था, ताकि जब इस सड़क से पुलिस की गाड़ी गुजरे तो इसको विस्फोट कर दे। पर नक्सलियों का मंसूबा विफल हो गया, क्योंकि इस केन बम पर लोगों की नज़र पड़ गई और एक बड़ा हादसा होते होते टल गई। करीब पंद्रह किलो का यह केन बम इतना शक्तिशाली था, इसका अंदाजा आप इसी से लगा सकते हैं कि जब इस केन बम को सीआरपीएफ ने डिफ्यूज किया तो इलाका थर्रा गया। नक्सलियों ने पुलिया को उड़ाने के मकसद से इस केन बम को रखा था। दरअसल पुलिया के नीचे बम रखे जाने की सूचना मिलते ही इलाके में हड़कंप मच गया और उस रास्ते से गुजरने पर प्रतिबंध लगा दिया गया। इलाके के डीएसपी सतीश कुमार झा ने मामले की जानकारी केंद्रीय सुरक्षा बल को दी और खुद भी मौके पर पहुँच गया और पुलिया से 400 मीटर पहले ही लोगों को रोक दिया गया। इसके बाद बम निरोधक दस्ते की मदद से केन बम को डिफ्यूज किया गया। वहाँ से निकलकर सुनसान इलाके में केन बम को ले जाया गया और फिर उसे विस्फोट करा दिया गया। मामले पर बेरमो डीएसपी सतीश कुमार झा ने कहा कि पुलिस को गुप्त सूचना मिली थी कि पुलिया के नीचे बम लगा हुआ है। इसी के तहत गांधीनगर थाना और सीआरपीएफ छब्बीसवीं बटालियन की कंपनी को बुलाया गया और केन बम को डिफ्यूज करा दिया गया।
एक लैंड माइंस जो है पुलिया के नीचे लगाया हुआ था, जिसकी सूचना पुलिस को मिली थी। उसको सीआरपीएफ की जो बीडीडी टीम है, उसके साथ आकर के इसको निष्क्रिय कर दिया गया है और पुलिस इस संबंध में जांच और छानबीन आरंभ की है। हम लोग इसके सभी एंगल को देख रहे हैं।
कितने शक्ति का था सर?
ये अभी तो तुरंत बताना बहुत मुश्किल होगा, लेकिन काफ़ी शक्तिशाली था।
कौन कौन टीम शामिल है सर जिस करने वाले?
सीआरपीएफ 26 बटालियन एक कंपनी है जो स्वांग वाली कंपनी है, उनके बीडीडीएस टीम है, गांधीनगर थाना है और बाकी जो जिला की और जो पुलिस है वो।
बहरहाल आज ही गुमला में सुरक्षा बलों के साथ नक्सलियों के घंटों चली मुठभेड़ में एक नक्सली को मार गिराया गया, तो वहीं बेरमो में नक्सलियों के मंसूबों पर आज सीआरपीएफ ने पानी फेर दिया है। खुलासा के लिए बोकारो से बृजभूषण द्विवेदी की ये खास रिपोर्ट।